अस्सलाम वालेकुम dear learners and welcome in this video. बात हो रही है आइडिया जनरेशन की। अपॉर्चुनिटी नज़र आ गई है, प्रॉब्लम नज़र आ गया है, अब उसको सॉल्व करने के लिए आपके पास डिफरेंट बिजनेस आइडियाज़ होने चाहिए। पहले हमने डिस्कस किया कि आप ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशंस कर सकते हैं, आप माइंड मैपिंग कर सकते हैं, आप प्रॉब्लम इन्वेंट्री एनालिसिस कर सकते हैं। उसके अलावा आइडिया कहाँ से जनरेट हो सकता है? सरप्राइजिंगली uh, हम बात करेंगे Library रिसोर्सेज की। Library रिसोर्सेज एंटरप्रेन्योर्स की दुनिया के अंदर सबसे मोस्ट अन या अंडर यूटिलाइज रिसोर्स है। आप Library भी जा सकते हैं और Library में जाने का फ़ायदा ये है कि आपको वहाँ पे इंफॉर्मेशन का एक्सेस मिल सकता है। आपको Library में कौन से ऐसे सोर्सेज मिल सकते हैं जिससे आप आइडिया जनरेट कर सकें। मिसाल के तौर पर आप किसी Library में जाते हैं तो आपको वहाँ पर इंडस्ट्री स्पेसिफिक मैगजीन्स मिल सकते हैं, आपको वहाँ पे ट्रेड जर्नल्स मिल सकते हैं, आपको वहाँ पर इंडस्ट्री रिपोर्ट्स मिल सकती हैं, आपको वहाँ पे डिफरेंट डेटाबेसेस और मार्केट रिसर्च रिपोर्ट्स मिल सकती हैं। आपके जहन में ये बात आ रही होगी कि ये तमाम चीज़ें Internet पर भी अवेलेबल हैं, लेकिन Internet के ऊपर there is a you know garbage of information. हम इसे कहते हैं कि बहुत सी ऐसी इंफॉर्मेशन होती है कि जो ऑथेंटिक होती है, लेकिन बहुत सी ऐसी इंफॉर्मेशन होती है जिसके सोर्सेज ऑथेंटिक नहीं होते हैं। तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि आपने Internet के ऊपर कोई चीज़ पढ़ी, कोई फिगर, कोई इंफॉर्मेशन पढ़ी और वो ऑथेंटिक नहीं थी। लेकिन अगर ये सोर्सेज किसी Library के सोर्सेज हैं, उस मैगज़ीन में पब्लिश हुए हुए सोर्सेज हैं या गवर्नमेंट रिपोर्ट्स हैं, बाज़ औक़ात गवर्नमेंट रिपोर्ट्स या इस तरह के डिफरेंट सोर्सेज पेड होते हैं, सो आप इतने ज़्यादा पैसे खर्च नहीं कर सकते उस इंफॉर्मेशन को लेने के लिए, तो why not going to the library और वहाँ जाके जो मैगजीन्स अवेलेबल हैं, जो हमारे पास इंडस्ट्री एनालिसिस रिपोर्ट्स अवेलेबल हैं, उनको स्टडी किया जाए। सो Library एक अच्छा रिसोर्स है, उसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं और Library जाके भी बहुत से आइडियाज़ को जनरेट भी किया जा सकता है और मैच्योर भी किया जा सकता है। उसके बाद हम आते हैं Internet की तरफ। Internet आपको बताने की हरगिज़ ज़रूरत नहीं है, सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाने वाला सोर्स है फॉर आइडिया जनरेशन। अच्छा, Internet के ऊपर याद रखिएगा, I use the word information garbage, क्योंकि इंफॉर्मेशन इतनी ज़्यादा है कि उसकी ऑथेंटिसिटी बाज़ औक़ात कंफर्म करना मुश्किल हो जाती है। आइडियाज़ लेने के लिए लोग क्या करते हैं, आपके पास सोशल मीडिया साइट्स हैं, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, ट्विटर है, यूट्यूब है। आप देख रहे हैं कोई यूट्यूबर बन रहा है, किसी ने फेसबुक पर अपना पेज ओपन करके वहाँ पे चीज़ें बेचना शुरू कर दी है, कोई इंस्टाग्राम पर अपने बिजनेसेस को प्रमोट कर रहा है।
कोई ट्विटर अकाउंट पर अपनी बिजनेस की इंफॉर्मेशन दे रहा है, कोई नेटवर्किंग के लिए, अपनी बिजनेस नेटवर्किंग के लिए, सप्लायर्स के साथ नेटवर्किंग के लिए लिंक्डइन यूज़ कर रहा है। सो अगेन आप जब इन साइट्स पे जाते हैं, इनको विजिट्स करते हैं, इनको पढ़ते हैं, देखते हैं, तो आपके जहन में मल्टीपल आइडियाज़ आ सकते हैं। लाइकवाइज सर्च इंजन तो खैर सभी हम बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। आप बहुत सी ऐसी वेबसाइट्स जो कि ऑथेंटिक हैं वहाँ पर, या बहुत से ऐसे मैगजीन्स जो ऑथेंटिक हैं वहाँ पे जाके सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और क्लिक भी कर सकते हैं कि वो आपको ईमेल अलर्ट्स भेजते रहें। सो, आपको ईमेल अलर्ट्स आते रहेंगे और ईमेल अलर्ट्स से आप ये जानते रहेंगे कि मार्केट में चाहे वो लोकल है चाहे वो इंटरनेशनल है, हो क्या रहा है। जितना बेहतर तरीके से आप जान पाएंगे उतने बेहतर तरीके से आप आइडिया को मैच्योर भी कर पाएंगे। अब आ जाते हैं Incubation Centers की तरफ। Incubation Centers में चाहे आप इंक्यूबेशन सेंटर में गए हैं, चाहे आप नहीं गए, या चाहे आप वहाँ से ग्रेजुएट होकर अपना बिजनेस शुरू कर चुके हैं, जितने भी लोकल या इंटरनेशनल Incubation Centers हैं उनकी इंफॉर्मेशन उनकी वेबसाइट्स पर अवेलेबल होती हैं। उनको फ्रीक्वेंटली विजिट करें, उनको देखें कि वो आजकल किस प्रोडक्ट, किस सर्विस, किस इंडस्ट्री के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, किस तरह के आइडियाज़ को पसंद किया जा रहा है, किस तरह के बिजनेस कंपटीशन में आने वाले प्लान्स विन कर रहे हैं। यानी एक और बेहतरीन सोर्स ये है कि आप जितने भी इंटरनेशनल और लोकल ये जो कंपटीशन होते हैं, Entrepreneurship के कॉम्पिटिशन्स होते हैं, उनके ऊपर भी गहरी नज़र रखें। पाकिस्तान में बहुत बेहतरीन खबरें आती रहती हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि पाकिस्तानी नौजवान बहुत ज़्यादा इंटरनेशनल अब जितने भी Entrepreneurship के चैलेंजेस या कॉम्पिटिशन्स हो रहे होते हैं वहाँ जाते हैं और विन भी करते हैं। सो उन पर आप गहरी नज़र रखें, वहाँ से भी आपको बेहतरीन ट्रेंड्स देखने को मिलेंगे। ये ट्रेंड्स अपॉर्चुनिटीज़ हैं, इन अपॉर्चुनिटीज़ को किस तरह से अवेल करना है उसके लिए आपको एक आइडिया विन करना होता है। सो इन अदर वर्ड्स आप नंबर वन Library ज़रूर विजिट कर सकते हैं फॉर पेड रिसोर्सेज ख़ास तौर पे। नंबर टू आप Internet सोर्स खैर बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। और नंबर थ्री जितने भी Incubation Centers की इंफॉर्मेशन है और ख़ास तौर पे लोकल और इंटरनेशनल जितने भी ऑन्टरप्रेन्योरियल चैलेंजेस या जो कंपटीशन हो रहे हैं उन पर नज़र रखिए, देखिए कौन कौन से आइडियाज़ विन कर रहे हैं, विनर्स कौन हैं, क्या क्या आइडियाज़ लेकर आ रहे हैं। आपको वहाँ से ढेरों ढेर आइडियाज़ मिल जाएंगे। See you in the next video.